मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन गुरुवार को किया गया, जिसमें नाम जोड़ने और सुधारने का काम भी किया गया और साथ ही अंतिम मतदाता सूची को निर्वाचन कार्यालय के वेबसाइट पर भी अपलोड किया गया। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी सुब्रत साहू ने गुरुवार को मतदाता सूची के अंतिम प्रकाशन की जानकारी देते हुए मीडिया प्रतिनिधियों से चर्चा की। उन्होंने बताया कि भारत निर्वाचन आयोग नई दिल्ली के निर्धारित कार्यक्रम अनुसार राज्य के शत प्रतिशत मतदाताओं के नाम मतदाता सूची में जोड़ने, पात्रों के नाम विलोपित करने और त्रुटिपूर्ण नामों को संशोधित करने के लिए निर्वाचन आयोग द्वारा सूची का संक्षिप्त पुनरीक्षण किया गया, जिसका अंतिम प्रकाशन 27 सितंबर यानी गुरुवार को किया गया है। अंतिम मतदाता सूची को निर्वाचन कार्यालय की वेबसाइट पर भी उपलब्ध कराया गया है। यदि कोई पात्र मतदाता अपने आवेदन पत्र प्रस्तुत नहीं कर सका हो तो नामांकन की अंतिम तिथि तक वो अपना नाम ऑनलाइन आवेदन कर सकता है। अंतिम प्रकाशन के मतदाता की संख्या में वृद्धि हुई है, जिसके अनुसार एक करोड़ पचासी लाख पैंतालीस हजार आठ सौ उन्नीस मतदाता है। सीईओ ने कहा कि राज्य में सबसे ज्यादा मतदाता रायपुर जिले में और सबसे कम नारायणपुर जिले में है। मतदाताओं को ईवीएम और वीवीपैट मशीन के प्रयोग का प्रयोगात्मक ज्ञान उपलब्ध कराने के लिए द्वितीय चरण में दिव्यांग, कुष्ठ प्रभावित नागरिक और तृतीय लिंग को विशेषकर फोकस किया जाएगा। विधानसभा निर्वाचन 2018 में प्रत्येक मतदान केंद्र पर दिव्यांग मतदाताओं के लिए रैंप का निर्माण और व्हीलचेयर की उपलब्धता सुनिश्चित की जाएगी। निर्वाचन प्रक्रिया की शुद्धता बनाए रखने के लिए नगद लेन देन में भी आयोग की नजर रहेगी, जिसमें एक लाख से ज्यादा की राशि निकासी या बैंक खाते में डाले जाना संदेहजनक होने पर जांच के आदेश दिए जाएंगे, जो कि चुनाव के समय प्रलोभन के रूप में देखा जा सकता है। साथ ही जमा की जाने वाली निकासी की नगद राशि की रकम 10 लाख से ज्यादा हो तो ऐसी सूचनाओं को आयकर विभाग के नोडल अधिकारी को आयकर विधियों के अंतर्गत आवश्यक कार्यवाही के लिए भेजी जाएगी।
आज 27 सितंबर को भारत निर्वाचन आयोग के प्रसारित शेड्यूल अनुसार मतदाता सूची इलेक्टोरल रोल का अंतिम प्रकाशन किया जाना था। हम शेड्यूल पर हैं। अपात्रों के नाम विलोपित करने एवं त्रुटिपूर्ण नामों को संशोधित कर सुधार करने के लिए निर्वाचन आयोग के द्वारा सूची का संक्षिप्त पुनरीक्षण किया गया है, जिसका अंतिम प्रकाशन आज दिनांक 27 सितंबर 2018 को किया गया है। यदि कोई पात्र मतदाता अपना आवेदन प्रस्तुत नहीं कर सके हों तो नामांकन की अंतिम तिथि तक वो अपना नाम जोड़े जाने के लिए संबंधित निर्वाचक रजिस्ट्रीकरण अधिकारी को या ऑनलाइन निर्धारित प्रारूप में आवेदन N V S P dot I N पर कर सकते हैं। कंटिन्यूअस कंटिन्यूअस अपडेशन की कार्रवाई के तहत ये कार्रवाई जारी रहेगी।
एपिक कार्ड के लिए आवेदन किया जा सकता है, जिसके लिए सशुल्क कार्ड जारी किया जाएगा। तहसील कार्यालय से कार्ड प्राप्त किया जा सकेगा। साथ ही उन्होंने कलेक्ट्रेट के खिलाफ की जा रही जांच को प्रक्रियाधीन बताया और जांच पूरा होने के बाद ही रिपोर्ट देने की बात कही।
एपिक कार्ड उपलब्ध कराने के लिए व्यवस्था है, बशर्ते कि वो उसके लिए आवेदन करेंगे। इसमें दो प्रकार की चीज़ें हैं। एक है जिन्होंने, जिनको फर्स्ट टाइम है उनको हम निःशुल्क देंगे, लेकिन जिन्होंने ऑलरेडी एक एपिक कार्ड ले चुके हैं और उनको दूसरा नाम परिवर्तन या स्थल स्थल परिवर्तन या किसी प्रकार का संशोधन, एड्रेस वगैरह का संशोधन करा है तो उनको सशुल्क अर्थात शुल्क सहित एपिक कार्ड देने का प्रावधान है। ये तहसील कार्यालय में या ईआरओ कार्यालय में संपर्क कर सकते हो, जो सामान्यतः तहसील या उप तहसील में ही होता है।
लिहाजा मतदाता सूची के अंतिम प्रकाशन के बाद चुनावी प्रक्रिया में और तेजी होने की संभावना प्रबल हो गई है। ऐसे में अब चुनाव आचार संहिता लगने की तिथि करीब होने का कयास भी लगाया जा रहा है। देश टीवी के लिए कैमरामैन ऋषि नेताम के साथ स्वरूप भट्टाचार्य की रिपोर्ट।